अजनी थाना के अंतर्गत MBBS में एडमिशन के नाम पर 41 लाख रुपए की धोखाधड़ी का सनसनीखेज मामला सामने आया है। आरोपियों के नाम सचिन कश्यप, श्रीकांत चंद्रशेखर आत्राम साखरे बताए गए हैं।
प्राप्त जानकारी के अनुसार गुलविवार कॉलोनी नासिक रोड पुणे निवासी डॉक्टर शिल्पा सुरेश ढेकले अपनी बेटी को मेडिकल का शिक्षण देना चाहती थी। इसके उसके MBBS में प्रवेश दिलाना था। किसी के माध्यम से उन्हें चारों आरोपियों के बारे में पता चला। आरोपियों से पूछताछ करने पर उन्होंने मोटी रकम देकर एडमिशन दिलाने का झांसा दिया। डॉक्टर ढेकले उनके झांसे में आ गई और अजनी थाना अंतर्गत मेडिकल कॉलेज में प्रवेश के लिए रकम देने को तैयार हो गई। उनके बीच 41 लाख रुपए में डील हुई। डॉक्टर ढेकले ने आरोपियों को एक लाख रुपए बैंक के जरिए ट्रांसफर किए, जबकि बाकी के 40 लाख रुपए कैश में दिए। आरोपियों ने उनसे 7 सितंबर 2019 से दिसंबर 2020 तक 41 लाख रुपए वसूल किए। लेकिन दो वर्ष बीतने के बाद भी जब उनकी बेटी को MBBS के प्रथम वर्ष में प्रवेश नहीं मिला तो अपने साथ हुई धोखाधड़ी की आशंका हुई। पैसा मिलने के कुछ दिन बाद ही आरोपी ने अपना मोबाइल फोन बंद कर दिया। डॉक्टर ढेकले Nagpur में पहुंची और जब जांच पड़ताल की तब उसे इस धोखाधड़ी का पता चला। उन्होंने अजनी पुलिस में शिकायत की। पुलिस ने धोखाधड़ी करने वाले आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया है और उनकी तलाश कर रही है।